नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy UPPSC live में। कैसे हैं आप सभी लोग? आवाज़ अगर क्लियर आ रही हो तो एक बार हमें क्लियर आ रही हो। चलिए, तो आवाज़ क्लियर है, हम लोग बात करेंगे। सॉरी निखिल, आ, थोड़ा सा टेक्निकल कुछ ग्लिच था, उसको सॉल्व कर लिया गया है। तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए सभी लोग। दोस्तों ये 900 प्रश्नों की एक श्रृंखला है जिसमें हम लोग जो है लगभग 100 प्रश्न जो है पिछली क्लास में कर चुके हैं। दो पार्ट जो है इसके हो चुके हैं, तीसरा पार्ट ये है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है 101 नंबर का कि the article related to constitution of legislative council is 168, 169, 170 और 171। ये अभी हाल ही में चर्चा में था दोस्तों, तो इस पर हम लोग दो तीन प्रश्न देखेंगे और इसकी पूरी एक्सप्लेनेशन जो है हम लोग दो तीन प्रश्न जो है इससे मैंने बनाया है। तो आप विधान परिषद में गठन से, विधान परिषद के गठन से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो आपका सही उत्तर है दोस्तों 169। 169 के तहत जो है विधानसभा परिषद, ठीक है, एक तो होता है विधानसभा और एक होता है विधान परिषद, ठीक है। तो विधान परिषद जिसको लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है, इसका गठन और उत्साधन यानी क्या, इसको हम लोग क्या करते हैं, गठित करते हैं इसके थ्रू और उत्सादित भी करते हैं, यानी कि तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कई प्रश्न हैं इससे, जो तीन महत्वपूर्ण प्रश्न इससे बन रहे हैं उनको हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा 169। जैसे आप लोगों को कमेंट करना है तो आप ऐसे करेंगे, 1 का बी इस तरीके से कमेंट बॉक्स में, 2 का ए इस तरीके से कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे। और आप सभी से निवेदन है कि सभी लोग live आ जाएं। अगर आपको ये क्लास अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर कमेंट करें। हाल ही में किस राज्य में विधान परिषद के निर्माण के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया गया है? तो तेलंगाना, राजस्थान, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। आपके पास चार ऑप्शन हैं, इनमें से किस राज्य सरकार द्वारा जो है विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया गया है, किसके लिए? तो वो विधान परिषद के निर्माण के लिए, ठीक है। तो इस पे आपको बताना है, आपका सही उत्तर है सी, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल सरकार ने जो तृणमूल कांग्रेस है, टीएमसी, टीएमसी द्वारा जो है इसका गठन किया गया है, परिषद में एक बिल लाया गया है, विधेयक लाया गया है, किसके तहत? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत, आर्टिकल 169 के तहत जो है विधान परिषद का, तो पश्चिम बंगाल में विधान परिषद नहीं है, विधान परिषद बनाने के लिए एक बिल लाया गया है जो कि किससे संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर से संबंधित है। आपका सही उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न हम देखेंगे दोस्तों कि किस राज्य में वर्तमान में विधान परिषद नहीं है, ठीक है, which state currently does not have a legislative council. तो तीन प्रश्न यहाँ से बने हैं। अब इन तीन प्रश्नों को हम कैसे सॉल्व करेंगे, किस प्रकार से, तो सभी को, तो महाराष्ट्र, बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, तो आपको बताना है किस राज्य सरकार में जो है विधान परिषद नहीं है, यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। तो आपका सही उत्तर है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करते रहिए मध्य प्रदेश। अब यहाँ पर एक प्रश्न उठता है कि इसको कैसे हम लोग याद करें, कैसे मेमोराइज करें। तो एक फार्मूला है दोस्तों, हमारे कुल छः राज्य हैं, छः राज्यों में अभी वर्तमान में क्या है, लेजिस्लेटिव काउंसिल है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, तो एक फार्मूला है आपका जाट कुंभ, एक एक्रोनिम हमने बनाया है के यू एम बी, ठीक है। तो इनकी एक्रोनिम से जम्मू कश्मीर अब हट गया है, इसमें विधान परिषद थी, अब इसको समाप्त कर दिया गया है एक राज्य के रूप में, तो अब ये क्या हो चुका है, यूटी हो चुका है, ठीक है। तो आप एक एक जो है एक्रोनिम यहाँ पर देखेंगे। ए से आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, टी से आपका तेलंगाना, तेलंगाना, के से कर्नाटका, तो तीन राज्य हो गए। यू से आपका उत्तर प्रदेश, यूपी, एम से महाराष्ट्र और बी से आपका बिहार। तो ये कुल छह राज्य हैं। जम्मू कश्मीर को लेकर के सात थे, अब ये छह राज्य हो चुके हैं जिनमें आपका विधान परिषद है, यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल है। तो <clears throat> इनमें से मध्य प्रदेश में नहीं है, आपने देखा महाराष्ट्र में है, बिहार में है, उत्तर प्रदेश में है और अन्य में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक दक्षिण के राज्य हैं। तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तीनों प्रश्नों को आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों अगर आप Unacademy पर UPPSC की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे क्लासेज आप ज्वाइन कर सकते हैं, Unacademy अनलिमिटेड एक्सेस live कर सकते हैं प्लस Subscription लेकर के, जिसमें आप ABHIYANLIVE कोड यूज़ करें। साथ ही दोस्तों अभी हमारे पास जो है फ्री क्लासेस ढेर सारी चल रही हैं। जैसे आप Unacademy गूगल प्ले स्टोर पे टाइप करोगे तो Unacademy लर्निंग ऐप आएगा, उसको आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद गेट स्टार्टेड पे जाएंगे। यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर, अपना मोबाइल नंबर जो भी होगा वो आपको देना होगा। फिर आपको गोल चूज़ करना होगा। स्टेट पीसीएस में जाइएगा, स्टेट पीसीएस में आपका UPPSC, UP triple S C, ठीक है, UPPSC, UP triple S C का ऑप्शन आएगा। इस पर आप जो है क्लिक करेंगे और मेरा नाम Dhananjay Singh है, आप मुझे सर्च करेंगे और मेरी क्लास मुझे फॉलो कर लेंगे और उसके बाद आपसे एक कोड मांगेगा जिसमें सारी फ्री क्लासेज आप एक्सेस कर सकते हैं। तो ये कोड जो है क्या है, अविना ABHIYANLIVE है। स्वागत है आशुतोष जी, कैसे हैं आप सभी लोग। दूसरा है दोस्तों, अगर आप Unacademy पे क्लासेस करते हैं तो any time anywhere live recorded classes आप देख सकते हैं, मोबाइल पे, लैपटॉप पे, अपने टैब पे, किसी भी। Opportunities to learn from top educator, Bharat के बेस्ट एजुकेटर यहाँ पर मिलेंगे आपको। Get access with best multiple correspondence courses, ढेर सारे कोर्सेज इस पर रहते हैं। स्ट्रक्चर्ड पीडेगॉगी, यानी कि टीचिंग स्टाइल जो है पूरी तरीके से आपकी स्ट्रक्चर्ड रहती है। Events like workshop, strategy sessions, master class आपको मिलती हैं, मैराथन क्लासेज आपको मिलती हैं, अनलिमिटेड क्विजेज होते हैं आपको ऐप पर कराए जाते हैं, study मटेरियल्स आपको पीडीएफ फॉर्म में दिए जाते हैं। दोस्तों आप सभी को एक खुशखबरी देना है कि मैं पर डे जो है थ्री पीएम और फोर पीएम पर Current affairs की आपकी बहुत ही बेहतरीन क्लासेज लेकर के आ रहा हूँ, जो कि पूरी तरीके से फ्री हैं। ठीक है, पूरी तरीके से फ्री हैं और इनको आप एक्सेस कर सकते हैं ABHIYANLIVE कोड यूज़ करके Unacademy लर्निंग ऐप पर। तो इसको आप लोग ज़रूर ज्वाइन करें। दोस्तों अभी हमारा ऑफ़र चल रहा है, अनाउंसमेंट है ये, चौबीस महीने के Subscription पर आपको तीन महीने का एसएससी का Subscription, बारह महीने के Subscription पर आपको दो महीने का फ्री Subscription मिलता है UPPSC का। ये हमारी फतेह टेस्ट सीरीज चल रही है, पूरी तरीके से ये सभी चीज़ें फ्री हैं। ठीक है, इसको फ्री एक्सेस करेंगे आप लोग। पूरे एक सौ पचास टेस्ट होते हैं, आपको एक तो टेस्ट भी देंगे, साथ में स्कॉलरशिप भी टॉप ट्वेंटी फाइव को मिलेगी। तो अभी इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। दोस्तों यहाँ पर पीईटी का टेस्ट सीरीज़ है, इसको भी फ्री है पूरी तरीके से। इसमें कुल पंद्रह टेस्ट हैं, आप इन टेस्ट को ज़रूर ज्वाइन करें। दो अगस्त से शुरू हो रहा है, दो अगस्त से मेरी क्लासेस भी शुरू हो रही हैं Current affairs की, उसको ज्वाइन करिए। पूरा कंप्लीट टेस्ट पेपर जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जा रहा है। साथ में दोस्तों RO ARO की टेस्ट प्रिपरेशन बूस्टर है, दो घंटे का ये क्लासेज चलती है। यूपी एसआई और पुलिस के लिए क्लासेज चलती हैं। ये सभी क्लासेज जो है आपकी निःशुल्क हैं और लक्ष्य और यहाँ पर पेपर वन पेपर टू का प्लस Subscription जो लोग हैं, free test series with plus subscription यहाँ पर चलती रहती है, तो उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ये आपका अन्य टेस्ट सीरीज़ हैं जो प्लस Subscription वालों के लिए है। तो चलिए हम लोग 104 नंबर प्रश्न पे आते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। मलेशिया से निम्न आय वाले कुछ परिवारों को सफ़ेद झंडा अभियान में भाग लिया गया, ठीक है, वाइट फ्लैग कैंपेन जिसका नाम दिया गया है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान अपनी आर्थिक तंगी के संकट को अवगत कराने के लिए यह अभियान चलाया गया। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करते रहना है। कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट करें, जितने भी लोग live देख रहे हैं। देखिए इसको रिकॉर्डेड ढेर सारे लोग देखते हैं, लेकिन live जो है आप इंटरेक्ट करेंगे तो वो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करते रहें। आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? दोनों ही सही है। तो ये कहाँ पर मनाया गया है? मलेशिया में। मलेशिया जो है उसमें जो है वाइट फ्लैग कैंपेन मनाया गया। ये जो गरीबी यहाँ पर देखेंगे, निम्न आय के कुछ परिवार वर्गों ने इसको मनाया है सफ़ेद झंडा अभियान के नाम से, वाइट फ्लैग कैंपेन। लॉकडाउन के कारण जो है बहुत सारे लोगों ने रोजगार खो दिया, इन सभी के चलते जो है ये अभियान चला रहे हैं। इनके पड़ोसी और भले आदमी उनके तक जो है सहायता पहुंचा सकें। जो ये अभियान के माध्यम से क्या है कि जो लोग गरीब लोग हैं वह अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं, वह जो है आसपास के लोग जो हैं उन्हें जानें और उन्हें जो है कि उन्हें ज़रूरत है खाने की, वस्त्र की ज़रूरत है, किसी भी प्रकार की ज़रूरत है। तो चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने सहकारिता मंत्रालय बनाने की घोषणा की है, ठीक है, पहला स्टेटमेंट है। इस मंत्रालय ने अपने बनने से अब केंद्र सरकार में कुल तैंतालीस मंत्रालय होंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोदी गवर्नमेंट जो है जब से आई है तो उन्होंने क्या किया है, मंत्रालयों की संख्या कम की है, कैबिनेट्स की संख्या कम की है। तो कितने हैं कुल मंत्रालय, यह जानना बहुत ज़रूरी है और इससे प्रश्न भी लगातार आए हैं। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है दोस्तों केवल एक, यानी कि हाल ही में सहकारिता मंत्रालय जो है cooperative cooperative ministry of cooperation इन्होंने बनाने की घोषणा की है। With the formation of the ministry of cooperation this ministry 43 न दोस्तों होकर के कितने हैं, 41 मंत्रालय हो चुके हैं। इससे पहले 40 थे, अभी जो है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन को लेकर के आपके कुल कितने हो गए हैं, 41 हो गए हैं। यानी कि दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, आपका सही उत्तर है ए। तो इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करते रहें। अगला प्रश्न हम देखेंगे दोस्तों, ग्रैंड रेनेसा डैम कहाँ स्थित है? ग्रैंड रेनेसा डैम जो है वो कहाँ पर स्थित है? इथियोपिया, इंडोनेशिया, आपको बताना है। इथियोपिया, इंडोनेशिया और भारत और ब्राज़ील, आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है ग्रैंड रेनेसा डैम जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो आपका सही उत्तर है दोस्तों ए। इस पर जो है एक दो और प्रश्न बनाए गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ को लेकर के, ग्रैंड रेनेसा डैम को लेकर के। तो अगला प्रश्न भी हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रश्न संख्या 107, ग्रैंड रेनेसा डैम को मिलेनियम बांध के रूप में जाना जाता है। यह अफ्रीका की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना होगी। ठीक है, यह इथियोपिया के बेनी शानगुल गुमुज क्षेत्र में ब्लू नील नदी पर निर्माणाधीन है। तो आपको इसमें कंप्लीट बताना है कि कौन सा कथन आपका सही है, केवल एक दो, केवल दो, एक दो तीन या हाँ, स्वागत है निखिल जी। तो कमेंट बॉक्स में आप अपने उत्तर बताते रहिए। ग्रैंड रेनेसा डैम को मिलेनियम बांध के रूप में भी जाना गया है। The Grand Renaissance Dam was known as the Millennium Dam. This will be the biggest hydroelectric project in Africa. दूसरा स्टेटमेंट है, it is under construction on Blue Nile river in the Benishangul Gumuz region of Ethiopia. Ethiopia के बेनीशांगुल गुमुज क्षेत्र में ब्लू नील पर निर्माणाधीन है ये। तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? तीनों ही स्टेटमेंट आपके सही हैं। तो इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में आप रखिएगा। ग्रैंड रेनेसा डैम को मिलेनियम बांध भी कहा जाता है, यानी कि मिलेनियम डैम भी कहा जाता है। यह अफ्रीका की सबसे बड़ी जल विद्युत हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, biggest hydroelectric project in Africa. और यह इथियोपिया में बेनी शानगुल गुजुम क्षेत्र में ब्लू नील नदी पर निर्माणाधीन है। तो तीनों ही स्टेटमेंट आपके क्या हैं, सही हैं। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सी। चलिए प्रश्न संख्या 108 पर चलते हैं। Consider the following statement, the concept of revenge tourism. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न जो है आपसे UPPSC में, UPPSC में अभी पूछे जा सकते हैं। तो आपको क्या बताना है, the concept of revenge tourism is derived from the revenge spending. Revenge tourism is born out of the desire to be free from the monotonous life of lockdown. Revenge tourism की अवधारणा रिवेंज स्पेंडिंग से उत्पन्न हुई है। ये आपका पहला स्टेटमेंट है। दूसरा क्या है कि रिवेंज टूरिज्म लॉकडाउन के नीरस जीवन से मुक्त होने की इच्छा से उत्पन्न हुआ है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। आपको बताना है निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, इट इज़ नॉट ट्रू या फॉल्स है। ठीक है, तो आपका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, डी, ना तो एक ना तो दो, यानी कि दोनों ही कथन आपके सत्य हैं। यहाँ पर पूछ रहा है असत्य, यानी कि कोई भी असत्य नहीं है, यानी कि रिवेंज टूरिज्म है क्या, तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लीजिए कि पहले हुआ क्या हुआ करता था। इसकी जो शुरुआत है रिवेंज टूरिज्म की 1980 के दशक में चीन में हुई थी।
ठीक है, रिवेंज टूरिज्म बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसको आप लोग जो है अभी आप लोग देख रहे थे ना, मनाली में भीड़ की तस्वीरें आपके सामने आई थी और भी बहुत सारे टूरिस्ट प्लेस पे। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जब लोगों को किसी काम करने से रोका जाता है या किसी परिस्थितिवश वो जो है वो काम नहीं कर पाते हैं और वो जब आज़ाद होते हैं वो काम करने के लिए, तो बदले की बदले की नीति उन पे अलाउ होती है, यानी कि वो अपना पैसा नहीं खर्च कर पा रहे थे, वह घूम नहीं पा रहे थे, तो वह जो है रिवेंज के थ्रू जो है कई महीने के लॉकडाउन हुए थे। अभी आपने देखा था पिछला, स्वागत है आलोक जी, पिछला लॉकडाउन हुआ था तो वो कई महीने का लॉकडाउन रहा, अभी भी पूरी तरीके से ओपन नहीं है। तो जैसे ही लोग छूट रहे हैं वो रिवेंज टूरिज़्म के रूप में क्या कर रहे हैं, लॉकडाउन के नीरस जीवन से मुक्त होने की जो इच्छा है इसके आधार पर जो है रिवेंज टूरिज्म की कॉन्सेप्ट है। तो ये आपका दोनों ही कथन सही है, असत्य कथन पूछा है, आपका सही उत्तर क्या है, डी। इसकी शुरुआत जो हुई थी वो कहाँ हुई थी, चीन में। 1980 के दशक में चीन में बहुत सारी पाबंदियाँ थीं, जैसे ही लोग वहाँ से मुक्त हुए रिवेंज टूरिज्म का नाम आया और इस बार भी चर्चा में है। ये कहाँ क्यों चर्चा में है? क्योंकि लॉकडाउन में नीरस जीवन से मुक्त होने की इच्छा से उत्पन्न हुआ जो टूरिज्म है वह क्या है, रिवेंज टूरिज्म है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। हाल ही में अमेजन इंडिया ने अपना पहला डिजिटल केंद्र शुरू किया है। ठीक है, recently Amazon India has started its first digital centre Gujarat, Bengaluru. Comment box में कमेंट करते रहिए, आप लोगों को जो उत्तर दिखे आपको लगता है कि सही है तो आप जो है इसका उत्तर जो है आप कमेंट बॉक्स में करते रहें। गुजरात, बेंगलुरु, चेन्नई और हरियाणा। आपका सही उत्तर जो है, जैसे आप ऐसे करें वन का ए, टू का बी, इस तरीके से अलग-अलग कमेंट करते रहें। तो जैसे 109 नंबर क्वेश्चन है तो उसका जो है very good, very good Alok. तो आपका सही उत्तर क्या है, गुजरात। गुजरात के किस शहर में? तो अमेजन ने सूरत में, गुजरात के कहाँ पे, सूरत में, सूरत में अपना पहला डिजिटल केंद्र खोला है। और ये जो है 2025 तक क्या करेगा, 2025 तक जितने भी भारत में छोटे व्यापारी हैं, छोटे और मझोले व्यापारी, छोटे और मझोले व्यापारियों को डिजिटल करेगा। ठीक है, माना यह जा रहा है कि लगभग 1 करोड़ लोगों को। अमेजन की स्थापना कब हुई थी? अमेजन की स्थापना कब हुई थी निखिल? कमेंट बॉक्स में आप लोग उत्तर बताते रहिए धड़ाधड़। तो ये अमेजन क्या है, एमएसएमई को डिजिटल करेगा ये, एमएसएमई के 1 करोड़ जो छोटे मझोले वाले हैं, 1 करोड़ संस्थानों को क्या करेगा ये? डिजिटल करेगा। ई कॉमर्स कंपनी है ये। और एमएसएमई का फुल फॉर्म क्या होता है? Micro small and medium enterprises, ठीक है, मीडियम इंटरप्राइजेज। तो ये अमेजन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो उन्नीस सौ चौरानवे में। ये भी अमेजन क्या है ये? उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी पाँच जुलाई को, फिफ्थ जुलाई। इसी महीने जो है उसने अपनी एनुअल एनिवर्सरी मनाई होगी। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा गुजरात, ठीक है, सूरत में ये पहला खोला गया है। चलिए 110 नंबर प्रश्न देखेंगे। हम्म, वेरी गुड निखिल। तो आप लोग अपनी तरफ से जो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनके उत्तर देते रहिए। हाल ही में दुनिया के पहले एकल मोटरसाइकिल अभियान का समापन किया गया, किसके द्वारा? सीमा सड़क भवन नई दिल्ली समापन किया गया। कहाँ पर? उत्तरी हिमालय दर्रे पर, हिमालय हिमाचल प्रदेश में या लद्दाख में? आपको बताना है इनमें से कौन सा। सीमा सड़क भवन नई दिल्ली, उत्तरी हिमालय दर्रा या हिमाचल प्रदेश या लद्दाख। तो चलिए 110 का आप लोग कमेंट करिए। 110 पे आप लोग कमेंट करिए। 110 नंबर पे आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? आपका सही उत्तर है सीमा सड़क भवन नई दिल्ली, ठीक है, सीमा सड़क भवन नई दिल्ली द्वारा जो है इसका यहीं से प्रारंभ हुआ था और यहीं इसका समापन किया गया, ठीक है। आपका सही उत्तर क्या होगा? डी। अभी इस पर एक और प्रश्न है तो इसकी डिटेल एनालिसिस हम लोग अगले प्रश्न पर करेंगे, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न है, the expedition covering eighteenth treacherous passes in the northern Himalaya ranges was started by. उत्तरी हिमालय पर्वतमाला में 18 विश्व विश्वासघाती दर्रे, यानी कि जो बहुत जो कठिन दर्रे हैं, को कवर करते हुए अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया? सारा कश्यप, मिस कंचन उगासांडी, उर्वशी पटोले या सौम्य नारायण। ये जो अभियान है वो किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो आप जो है कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताइए 111 का। तो आपका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? कमेंट बॉक्स में बताते रहिए, तो हम लोग इसमें करते रहेंगे कमेंट। तो सही उत्तर है B, miss Kanchan Ugursandi. Miss Kanchan Ugursandi जो है ये 18 विश्व विश्वासघाती जो है दर्रे, इनको जो है कवर करते हुए, क्या हिमालय पर्वतमाला के 18 दर्रों को कवर करते हुए एक मोटरसाइकिल अभियान है ये। क्या है? एक मोटरसाइकिल कैंपेन है जिसके बारे में पिछला भी प्रश्न था, मोटरसाइकिल कैंपेन।
कैंपेन चलाया गया, जिसकी शुरुआत जो है कहाँ से हुई थी? राजनाथ सिंह ने सम, इसका समापन भी वहीं पे हुआ, सीमा सड़क भवन, सीमा सड़क भवन जिसके अभी हमने देखा था, और यहाँ पे एंड भी हुआ हिमालयी दर्रे से होते हुए। कब हुआ शुरुआत इसकी? 11 जून को, और इसकी, इसका अंत हुआ 7 जुलाई को। ठीक है, 7 जुलाई को इसका समापन हुआ, 11 जून से 7 जुलाई को। ठीक है, नई दिल्ली में हुआ। मिस कंचन उगासांडी ने इसकी शुरुआत की थी, राजनाथ सिंह ने इसको हरी झंडी दिखाई थी। तो ये हो गया। अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रश्न संख्या 112। प्रश्न संख्या 112, निम्न में से कौन सा राज्य टाइगर कॉरिडोर विकसित करेगा? तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। <clears throat> टाइगर कॉरिडोर विकसित करेगा मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। निम्न में से कौन सा राज्य टाइगर कॉरिडोर क्या करेगा, विकसित करेगा? टाइगर कॉरिडोर अभी हाल ही में घोषणा की है इसने, तो आपको बताना है कौन सा राज्य है जो टाइगर कॉरिडोर घोषित करेगा। मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। कमेंट बॉक्स में बता रहे हैं आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? राजस्थान सरकार। ठीक है, राजस्थान सरकार है। कमेंट करते रहिए। देखिए सही और गलत की बात जो है हम लोग बाद में देखेंगे। तो इस पर एक और प्रश्न है, ठीक है, तो इसके बाद में हम इस पर डिस्कशन करते हैं पूरे डिटेल में। Very good Nikhil, very good. तो आप जो है इसमें 112 लिख करके कमेंट किया करें, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रणथंभौर टाइगर रिजर्व, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व और मुकुंदरा टाइगर रिजर्व को जोड़ने वाला एक टाइगर कॉरिडोर विकसित करने की योजना है। ठीक है, ये पहला स्टेटमेंट है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व अभ्यारण्य पूर्वोत्तर में रणथंभौर टाइगर रिजर्व और दक्षिण में की तरफ मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व को जोड़ेगा। आपको बताना है इसमें कौन सा कथन असत्य है, यानी कि सही नहीं है। ध्यान से प्रश्नों को पढ़ना है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। Which of the above is not correct, आपको बताना है केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। इस पर हम लोग डिटेल बात करेंगे। दोस्तों आपका उत्तर है डी, यानी कि दोनों ही कथन सही हैं। ठीक है, इसमें कोई भी कथन गलत नहीं, यानी कि ये पहला भी स्टेटमेंट सही है, दूसरा भी। तो पहले स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। रणथंभौर टाइगर रिजर्व, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व और मुकुंदरा टाइगर रिजर्व को जोड़ने वाला एक टाइगर कॉरिडोर विकसित किया जाना है, जो हमने अभी यहाँ पर देखा था। ये भी प्रश्न यहीं से संबंधित है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व अभ्यारण्य पूर्वोत्तर में रण यानी कि नॉर्थ ईस्ट में अपना इसके रणथंभौर टाइगर रिजर्व और दक्षिण में मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व, इन तीनों के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है, हमेशा के लिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पक्का ही बनेगा। दोस्तों हमारे बैच कोर्सेज चल रहे हैं। बैच कोर्सेज के जुड़ने के लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे ऑप्शनल क्लासेज जो है पचहत्तर सौ साठ रुपये में दोस्तों आपको ऑप्शनल भी मिलता है, प्री मेंस की तैयारी कराई जाती है, इंटरव्यू की तैयारी कराई जाती है और साथ ही साथ आपके पीईटी या अन्य एग्ज़ाम की भी तैयारी कराई जाती है। मैं इसमें दर्शन शास्त्र पढ़ा, पढ़ाता हूँ, फिलोसफी हिंदी मीडियम में, तो ये आप मेरी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तीन बैच लॉन्च हो रहे हैं दोस्तों। तीन अगस्त से हमारा समीक्षा अधिकारी का एक बैच लॉन्च हो रहा है जिसमें मैं Current affairs पूरा कंप्लीट कराऊंगा। इस बैच को सब्सक्राइब करने के लिए आप जो है ABHIYANLIVE कोड यूज़ करें। दूसरा बैच है दोस्तों, ये चार अगस्त को लॉन्च हो रहा है, वेंसडे को। इसमें भी Current affairs मैं ही करा रहा हूँ, तो Current affairs की पूरी क्लासेस यहाँ पर आपको मिलेंगी। आपको कोड यूज़ करना है ABHIYANLIVE। और तीसरा जो है वो बैच है आपका पचहत्तर दिवसीय क्रैश कोर्स UPPSC prelims के लिए छः अगस्त को फ्राइडे को स्टार्ट हो रहा है। इसमें भी Current affairs मैं करा रहा हूँ। Current affairs के दो बैच मेरे आ रहे हैं न्यूली, इसमें आप Current affairs की हंड्रेड परसेंट तैयारी करेंगे। दोस्तों आइए अगला प्रश्न देखते हैं। जब भी आप Subscription लें ABHIYANLIVE कोड ज़रूर यूज़ करें। Which of the following department is not under the ministry of finance? ये बड़ा ही अच्छा प्रश्न है, इंटरेस्टिंग प्रश्न है। इसको जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। निम्न में से कौन जो है वित्त विभाग जो हमारा है वित्त मंत्रालय के अधीन नहीं है? सार्वजनिक उद्यम विभाग, व्यय विभाग, वित्तीय सेवा विभाग, औद्योगिक सांख्यिकी। आपको department of public enterprises, department of expenditure, department of financial services, industrial statistics, इसमें से आपको बताना है कौन सा वित्त मंत्रालय के अंतर्गत नहीं है। कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। अभी हाल ही में किसको जोड़ा गया है? अभी हाल ही में किसको जोड़ा गया है? अभी हाल ही में सार्वजनिक उद्यम विभाग को जोड़ा गया है, यानी कि ये तो है ही जो आप लोग बता रहे हैं उत्तर, ये तो कन्फर्म है, ठीक है। औद्योगिक सांख्यिकी विभाग नहीं है, ये विभाग इसमें नहीं है, यानी कि उत्तर हो जाएगा आपका डी। और जो कुल विभाग हुए हैं शामिल, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेज ये हाल ही में शामिल किया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है ही, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है ही, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज है ही। इंडस्ट्रियल स्टैटिस्टिक्स को छोड़ करके क्या है आपका डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स अफेयर।
Department of economics affair, economic affairs. दूसरा जो है रिवेन्यू डिपार्टमेंट एक है, तीन हो गया, चौथा, पांचवा और छठवां, छह मिनिस्ट्री इसके अंतर्गत है। डिपार्टमेंट ऑफ रिवेन्यू, इसको रिवेन्यू डिपार्टमेंट बोलेंगे। और छठा जो है आपका यह department of investment and public asset management, ठीक है, ये सारा लिख लीजिए, department of investment and public asset management, asset management, ठीक है, ये छह डिपार्टमेंट हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां। ये किसके अधीन आते हैं? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अधीन आते हैं। इन सबको आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। अभी जो है इसी महीने की, इसी महीने शामिल किया गया है, ठीक है, केंद्र सरकार द्वारा जो है सार्वजनिक उद्यम विभाग को इसी महीने शामिल करने का फैसला लिया गया है। अब कुल छः विभाग जो है इसमें शामिल हो जाएंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से ये दूसरे सप्ताह में आ, इसको शामिल किया गया जुलाई के। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल, ठीक है, डेनमार्क में बनाया गया। इसने 21.26 मीटर का नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल, ठीक है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल जो है वो डेनमार्क में बनाया गया और इसने जो है 21.6 मीटर का नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? सही उत्तर होगा केवल दो। इसने जो है पूछ क्या रहा है, असत्य पूछ रहा है ना, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दो। यानी कि पहला तो सही है, रेत जो है ये डेनमार्क द्वारा बनाया गया है, लेकिन इसकी ऊंचाई जो है वो कितनी है? इसकी ऊंचाई जो है इक्कीस दशमलव इक्कीस दशमलव दो छः ना होकर के, अब ये इतना टिपिकल आपसे नहीं पूछेगा, तो इक्कीस दशमलव एक छः है, ठीक है, ये ध्यान रखना है, इक्कीस दशमलव एक छः मीटर है। तो इतना टिपिकल आपसे प्रश्न नहीं, ये मेरा जो बनाने का तरीका है ये आपको याद रहे चीज़ें जो आप भूले ना, इसकी वजह से है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, केवल दो, यानी कि एक सही है दो गलत है। और ये जो है कहाँ बनाया गया है, तो सबसे ऊंचे सैंड कैसल, इसको बोलते हैं सैंड कैसल, डेनमार्क में बनाया गया है। इससे पहले जो है जर्मनी का, इससे पहले जो है जर्मनी का था रिकॉर्ड, रिकॉर्ड था जो सत्रह दशमलव छः छः मीटर का था। ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा केवल दो। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड में किस भारतीय अर्थशास्त्री को सम्मानित किया गया? जगदीश एन भगवती, सुरजीत भल्ला, अरविंद पनगड़िया और कौशिक वसु। आपको बताना है कि इसमें जो है कौन सा कथन सही है। कमेंट बॉक्स में। हाँ, क्वेश्चन सही था, बस वो आपको थोड़ा सा कंफ्यूज किया गया है। चलिए, हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड में किस भारतीय अर्थशास्त्री को सम्मानित किया गया है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए आप लोग। जगदीश एन भगवती, सुरजीत भल्ला, अरविंद पनगड़िया और Kaushik Basu. Humboldt research award. चलिए, आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? हाँ, वेरी गुड निखिल, ये है कौशिक बासु। कौशिक बासु जो है हमारे अर्थशास्त्री हैं। हाँ, वेरी गुड निखिल। तो ये क्या है कि उन्हें जर्मनी के हैमबर्ग में जो ये हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड है वो कौन देता है? तो ये जर्मनी के हैमबर्ग में, जर्मनी के हैमबर्ग में, हैमबर्ग में क्या नाम है? Bucerius, Bucerius law school, Bucerius law school, school द्वारा इसको दिया गया है। ठीक है, Bucerius law Humboldt research award किसको दिया गया है? कौशिक बासु को दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न हम करते हैं। सैटेलाइट लॉन्च का हिस्सा बनने वाला भारत का पहला सरकारी स्कूल निम्नलिखित निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? अरालीकट्टी कर्नाटक, महा आ, मराना बसारी कर्नाटक, मालेश्वरम कर्नाटक और यादवाड़ कर्नाटक। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहली बार जो है यह सैटेलाइट लॉन्च का हिस्सा बनने वाला पहला सरकारी हाई स्कूल है। तो इसके बारे में आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है। आरा अरालीकट्टी, मराना बसारी, मालेश्वरम और यादवाड़, तीनों चारों कर्नाटक से हैं। तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? मालेश्वरम कर्नाटक। ठीक है, आप जो है रवि जी आप जो है कमेंट बॉक्स में ऐसे उत्तर दीजिए, जैसे वन सेवन सेवन का सी है तो इस तरीके से उत्तर दीजिए तो उससे समझ में आएगा, क्योंकि थोड़ा सा लैग रहता है हमारी आवाज़ में और आपके सुनने में, कुछ सेकंड का लैग रहता है, इस वजह से जो है कन्फ्यूज़न होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाएंगे। तो मालेश्वरम जो है, कर्नाटक के मालेश्वरम में एक हाई स्कूल है जो सैटेलाइट लॉन्च जो होगा मालेश्वरम स्कूल के छात्र द्वारा जो है पचहत्तरवें पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह के पर दिवस समारोह पर पचहत्तर उपग्रहों को प्रक्षेपित किया जा रहा है। पचहत्तर उपग्रहों को क्या किया जा रहा है, को प्रक्षेपित किया जा रहा है। तो इसे आप जो है ज़रूर ध्यान रखें, मालेश्वरम का एक हाई स्कूल है, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखेंगे, आईसीसी भ्रष्टाचार निरोधी संहिता के उल्लंघन का दोषी पाए जाने पर श्रीलंका किस पूर्व प्रदर्शन विश्लेषक को सात साल के लिए क्या कर दिया इसने, प्रतिबंधित कर दिया है क्रिकेट से, क्रिकेट सभी क्रिकेट से, सभी क्रिकेट के प्रारूपों से, यहाँ कर लीजिएगा सभी क्रिकेट फॉर्मेट से, प्रारूपों से प्रतिबंधित कर दिया गया है, ठीक है। तो ये बताना है, थिरंथा शिरंथा नोरोशना, सनथ जयसुंदरा, डिमुथ करुणारत्ने और मिलिंडा सिरिवर्धना, ये सारे जो है खिलाड़ी हैं श्रीलंका के। आईसीसी भ्रष्टाचार निरोधी संहिता के उल्लंघन के कारण जो है ऐसा किया गया है। आप कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइए। तो आपको याद कैसे रखना है, 118 का बी, बहुत बढ़िया। क्या है उत्तर आपका, 118 का बी, सनथ जयसुंदरा, इसको हम लोग सनत जयसूर्या के नाम से याद कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न जो है पूछा जा सकता है। आईसीसी, हाँ वेरी गुड, बी वाला ऑप्शन आपका सही है। क्या है इनका नाम, सनथ जयसुंदरा, सनत जयसूर्या के नाम से हम लोग इनको याद करेंगे। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे, ई मेधा पोर्टल निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो ये थोड़ा सा आ, हम लोग इसको डिटेल में आ, बात करेंगे क्योंकि इस पर दो प्रश्न बनाए गए हैं, बड़ा ही अच्छा ये प्रश्न है। तो ई मेधा पोर्टल जो है निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? शिक्षा मंत्रालय, बाल विकास मंत्रालय, आयुष मंत्रालय, कौशल मंत्रालय। आप जो है लिखिए 119 ज़रूर लिखा करिए, 119 जो है ज़रूर लिखा करें आप। और इस पर जो है कुछ इन्फॉर्मेशन भी आपको नोट डाउन करनी है। तो आपका सही उत्तर क्या होगा?
आपका सही उत्तर क्या होगा? आपका सही उत्तर है सी, आयुष मिनिस्ट्री। ठीक है, आयुष मिनिस्ट्री। इस पर और भी प्रश्न हैं तो इसको हम लोग अभी डिटेल में सारी बातें करते हैं। अगला प्रश्न देख लेंगे, आयुष मिनिस्ट्री द्वारा जो है इसको जारी किया जा रहा है ई मेधा पोर्टल। शाही पोर्टल संबंधित है आयुष मंत्रालय से, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय से, कृषि वन एवं किसान मंत्रालय से, पशुपालन डेयरी और मत्स्य पालन मंत्रालय से। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि 120 का कौन सा उत्तर है। फिर इसके बाद हम लोग डिटेल बात करते हैं 120 का कौन सा उत्तर सही है। कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट करते रहें। वेरी गुड, कमेंट करते रहिए। मैं अभी इसका पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन बताता हूँ। इसका सही उत्तर क्या है? ए, आयुष मंत्रालय। ठीक है, शाही पोर्टल। अब जो है हम लोग आते हैं पिछले प्रश्न पे। आयुष मंत्रालय ने पाँच पोर्टल बनाए हैं। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने अभी जुलाई में फाइव पोर्टल लॉन्च किए हैं। ठीक है, लॉन्च्ड बाय आयुष मिनिस्ट्री। अब इनके नाम आप याद कर लीजिए। एक तो है आर एम आई एस, ठीक है, पहला क्या है? आर एम आई एस, ये पोर्टल है। इसका फुल क्या है? Research management information system, research management information system, information system portal. तो ये हो गया R M I S portal. दूसरा पोर्टल का नाम क्या है दोस्तों? दूसरा है Ayurveda database in clinical trials. Ayurveda database यानी कि C T R I, C T R I है आर एम आई एस, दूसरा है C T R I. C T R I क्या है? ये clinical trials registry of India, ठीक है, clinical trial registry of India, ठीक है। तीसरा पोर्टल कौन सा है? वो ई मेधा है, जिसकी बात हमने की थी, ई मेधा। इसको कैपिटल में लिखिएगा तो इसका फुल फॉर्म भी आपको M E D H A Medha. इसका फुल फॉर्म क्या है? तो electronic medical heritage association, electronic medical heritage association, association, sorry association नहीं, हेरिटेज असेशन, ये है मेधा। चौथा जो है, फोर्थ जो है, यहाँ पर आप देख लिख लीजिए, फोर्थ जो है वो है Amar, A M A R, Amar. ये क्या है, इसका full form Ayush manuscript, A Y U S H, manuscript, Ayush manuscript advance repository. तो इनमें से कोई ना कोई एक पोर्टल आपसे पूछेगा। और फिफ्थ जो है आपका, पांच पोर्टल की बात हुई थी ना, तो इसका नाम है Sahi, S A H I. अब साही का फुल फॉर्म क्या है, तो ये showcase of Ayurveda historical imprints, showcase, showcase of Ayurveda, Ayurveda historical imprints. ये पांच पोर्टल हैं आयुष मंत्रालय ने लॉन्च किए हैं। इन पांचों का नाम आप लोग डिटेल में याद रखिए। चलिए अगला हम देख लेंगे 121 नंबर का प्रश्न। तो आप लोगों को प्रश्नों की प्रकृति सही लग रही है। प्रश्न जो है बहुत ही शानदार शानदार बनाए गए हैं। आप जो है इसको डेली जो है सभी 900 प्रश्न आप कर लेंगे तो आप जो है आपके प्रश्न जो है बिल्कुल भी गलत होने की संभावना जो है बिल्कुल नहीं रहेगी। आप जो है इसमें जो है, चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे 121। हाल ही में दुर्लभ मेलानिस्टिक तेंदुआ नवेगांव नागझीरा टाइगर रिजर्व देखा गया है, टाइगर रिजर्व में देखा गया है, ठीक है, रिजर्व में देखा गया है, यहाँ पर मैं कर दीजिएगा। नवेगांव नागझीरा टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। तीसरा है दुर्लभ मेलानिस्टिक तेंदुआ या ब्लैक पैंथर एक दुर्लभ तेंदुआ है। और चौथा है भारत में ब्लैक पैंथर दक्षिणी राज्यों कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र आदि में पाया जाता है। कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि कौन सा प्रश्न जो है कथन जो है इसमें सही है। एक और तीन दो और चार, एक तीन चार और उपरोक्त सभी। कमेंट बॉक्स में आप लोग उत्तर बताते रहिए, ठीक है। आपका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? उत्तर होगा डी, यानी कि जो दुर्लभ मेलानिस्टिक तेंदुआ नवेगांव नागझीरा टाइगर रिजर्व में इसको देखा गया है, ये ब्लैक पैंथर भी इसको बोलते हैं। नवेगांव नागझीरा टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? ये है आपके महाराष्ट्र में स्थित है। Very good, very good Alok. और मेलानिस्टिक तेंदुआ या ब्लैक पैंथर एक दुर्लभ तेंदुआ है। भारत में ब्लैक पैंथर कहाँ पाए जाते हैं? कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र आदि दक्षिण और पश्चिम के जिलों में, राज्यों में पाए जाते हैं। ये हो गया 121 का, इसको भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में लिखिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कैप्टन गुरजिंदर कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी के जन्मदिन के अवसर पर एलओसी के पास गुलमर्ग में कैप्टन की याद में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया गया है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है? यह उन्नीस सौ अंठानवे में ऑपरेशन बिरसा मुंडा के दौरान शहीद हुए थे। दूसरा प्रश्न है, यह भारतीय सेना की बिहार बटालियन द्वारा एक पाकिस्तानी पोस्ट के खिलाफ किया गया दंडात्मक छापा था। ठीक है, it is a punitive raid बोला जाता है, यानी कि कोई आप कार्रवाई गलत कर देंगे तो उस पर जो है अगर हम छापा पोड़ते हैं तो इसको प्यूनिटिव रेड बोलते हैं। ठीक है, तो आपको बताइए कमेंट बॉक्स में उत्तर सभी आप लोग करते रहिए, जिससे कि इंटरेक्शन बना रहेगा हमारा आपका इंटरेक्शन जो है हमारा आपका बना रहेगा। तो ये भारतीय सेना की बिहार बटालियन। चलिए, तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? ये इनमें से पूछ रहा है कौन सा असत्य है। ठीक है, कौन सा असत्य है? आलोक थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए, इसमें पूछ रहा है कि कौन सा असत्य है। ठीक है, आप लोग थोड़ा सा, तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? केवल दो, यानी कि दूसरा वाला स्टेटमेंट आपका गलत है। क्या, क्यों गलत है? ये स्टेटमेंट पूरा नहीं गलत है, ये 1999 की घटना है जो कारगिल वार के समय हुआ था। ठीक है, ठीक है, उत्तर हो जाएगा इसका सी। इसमें पूछा गया है कि कौन गलत है। बाकी कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी के जन्मदिन के अवसर पर एलओसी के पास जो है गुलमर्ग में यानी कश्मीर में कैप्टन की याद में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया गया। बिरसा मुंडा ये ऑपरेशन चलाया था, प्यूनिटी रेड थी ये, पाकिस्तानी सेना पर दंडात्मक कार्रवाई के अंतर्गत ली गई थी और यह <clears throat> भारतीय सेना की बिहार बटालियन द्वारा पाकिस्तानी पोस्ट के खिलाफ की गई थी। तो आपको असत्य पूछ रहा है, आपका उत्तर हो जाएगा सी। ठीक है, तो इसमें अभी कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों।
भारत का पहला समुद्री मध्यस्थता केंद्र स्थापित किया जा रहा है, कहाँ पर? गुजरात, महाराष्ट्र, केरल और तमिलनाडु। दोस्तों आप सभी को के लिए एक खुशखबरी है कि मैं थ्री पी एम और फोर पी एम पर, थ्री पी एम और फोर पी एम पर निःशुल्क क्लासेज ले रहा हूँ Unacademy लर्निंग ऐप पर। Unacademy लर्निंग ऐप आप डाउनलोड करिए, वहाँ पर हमारा बहुत सारा ऑप्शन होता है, रेज योर हैंड का ऑप्शन होता है, आप जो है वहाँ पर वॉइस रेज कर सकते हैं, आप जो है पोल का ऑप्शन है, पोल कर सकते हैं, तो बहुत मज़ा आता है वहाँ पर। आप जो है three P M four P M पर Current affairs की कंप्लीट क्लासेस करने के लिए, ये जो पूरी तरीके से फ्री हैं, ठीक है, ये पूरी तरीके से फ्री हैं। आप जो है ABHIYANLIVE कोड Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए और उसमें जो है वेरी गुड। तो ये भारत का पहला समुद्री मध्यस्थता केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? Very good Nikhil, very good Renu. तो ये है गुजरात में। गुजरात पे कहाँ? तो गुजरात में आपने गांधीनगर में, ठीक है, गांधीनगर में। इसका नाम क्या होगा? मैरीटाइम आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी सेंटर है ये। इसका नाम होगा गीमैक। क्या नाम होगा? गीमैक। गुजरात इंटरनेशनल क्या है? मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर। इसका पूरा नाम क्या है? गुजरात इंटरनेशनल मैरीटाइम यानी कि समुद्री आर्बिट्रेरी सेंटर, आर्बिट्रेशन सेंटर। इसका भी आप नाम याद रखेंगे। हाँ, प्लस पर जो है, प्लस पर हैं आप रवि जी। Current affairs की दो बैच है हमारे, एक बैच अभी अप्रैल में समाप्त हुआ है। सेकेंड अगस्त से आप मेरा नाम Dhananjay Singh आप सर्च करिएगा, जो लोग भी प्लस पर हैं। प्लस के जो Batches हैं उनके बारे में मैं बता दूं, प्लस के Batches के बारे में मैं बता देता हूँ। तीन बैच मेरे आ रहे हैं Current affairs के। ये पचहत्तर दिन का क्रैश कोर्स है जो छः अगस्त से शुरू हो रहा है। तो इस सभी में मेरी दो अगस्त से Current affairs शुरू हो जाएगी, ठीक है, इस बैच में भी, इस बैच में भी और इस बैच में भी, ठीक है। <clears throat> और सात अगस्त से UPPSC के लिए अलग से फाइनल एक Current affairs होगा। सभी Current affairs सभी Batches में मैं कराता हूँ, आप मेरी रिकॉर्डेड क्लासेस, अन्य क्लासेस भी देख सकते हैं, ठीक है। इसमें पूरी डिटेल एनालिसिस और मेमोराइज़ करते हैं हम लोग, हंड्रेड परसेंट चीज़ों को कैसे मेमोराइज़ करते हैं वो भी हम लोग सीखेंगे। तो चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। भारत की जैस्मीन राजधानी के रूप में विकसित हुआ है, कन्नौज, मदुरई, सिकंदरपुर और गाजीपुर, ठीक है। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और मैक्सिमम लोग जो है, इसको मैं प्लस पे स्पेशल क्लास में कराया हूँ।
तो आप जो है कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। 124 का उत्तर जल्दी जल्दी कमेंट करते रहिए आप लोग, जिससे कि यह क्लासेज जो है बहुत लंबी ना हो। हाँ, वेरी गुड निखिल। तो आपका सही उत्तर क्या है? बी मदुरई। मदुरई जो है ये इसने अभी जीआई टैग प्रमाणित किया गया है, ठीक है। मदुरई को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है, जीआई टैग। किसके लिए? जीआई टैग किसके लिए दिया गया है? तो ये चमेली और अन्य पारंपरिक जो फूल हैं, जिसको चमेली, जस्मिन को क्या बोलते हैं? चमेली एवं अन्य पारंपरिक फूल, फूलों के लिए इसको जीआई टैग दिया गया है। मदुरई से आपको जान करके हैरानी होगी कि यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता है। ये फूल फ्लावर्स जो है एक्सपोर्ट किए जाते हैं कहाँ पर? एक तो यूएसए किए जाते हैं और यूएई में बहुत बड़ी मात्रा में कंटेनर से ये सारे फूल जो है यहाँ पर सेंड किए जाते हैं। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मदुरई। मदुरई कहाँ पर है? तो मदुरई जो है तमिलनाडु में, आपके तमिलनाडु में है। चलिए उत्तर, अगला प्रश्न हम देखेंगे। थोड़े से बड़े प्रश्न आए तो घबराएँ मत करें, आप लोगों को ये इन्फॉर्मेटिव पूरी Current affairs की जो मेरी क्लास होती है पूरी इन्फॉर्मेटिव होती है। आप धीरे धीरे पढ़ेंगे, उसके प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आपसे मैक्सिमम चीज़ें जो है इससे जो है वो संडे संडे कर दिया गया है रेनू जी। इससे जो है आपका, इससे जो है आज एक था फूड सिक्योरिटी पर, फूड सिक्योरिटी पर, और देखेंगे तो उसी एस्से को अभी मैं यहाँ पर भी कराऊंगा, ठीक है। और उसके बाद संडे संडे कर दिया गया। चलिए पढ़िए, पढ़ लेते हैं हम लोग ये प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। डीआरडीओ और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि ऑल इंडिया टेक्निकल एजुकेशन ने रक्षा परिषद में एक नियमित एमटेक कार्यक्रम शुरू किया है। यह कार्यक्रम रक्षा प्रौद्योगिकी के क्षेत्रों में आवश्यक सैद्धांतिक और प्रायोगिक ज्ञान कौशल को योग्यता प्रदान करने के लिए शुरू किया गया है, ठीक है। तो 125 का वेरी गुड निखिल सचिन आपसे पूछ रहा है कि कौन सा कथन सत्य है, तो डी कैसे होगा? डी कैसे होगा सचिन? आपका सही उत्तर क्या है? दोनों ही कथन सही हैं। आपका उत्तर क्या हो जाएगा? सी, यानी कि डीआरडीओ और अखिल भारतीय एआईसीटी द्वारा जो है एमटेक कार्यक्रम शुरू किया गया है, जो संबद्ध संस्थानों या विद्यालयों जैसे एनआईटी, आईआईटीज़ या निजी इंजीनियरिंग जो है संस्थानों में आयोजित किया जा सकता है, वो डिफेंस के लिए। यह कार्यक्रम प्रधानमंत्री मोदी ने आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण से लागू किया है। तो इसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये।
आपने देखा कि भारत के हथियारों से जो आयात है वो तैंतीस प्रतिशत घटा भी है। मेक इन इंडिया के तहत जो है आ, बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जो भारत अपने हथियारों और जो लड़ाकू विमान आदि की पूर्ति जो है स्वयं के आधार पर कर ले। अगला प्रश्न हम देखेंगे, बावनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव I F F I कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? ये बहुत आसान सा प्रश्न है, आप इसको जल्दी से 126 नंबर प्रश्न पर कमेंट करिए आप लोग। गोवा, बेंगलोर, दिल्ली और मुंबई। कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। ये जो है आप जो है हर बार जो है देखते होंगे, हर साल लगभग। Very good, very good Renu. सभी लोग कमेंट करें, जितने भी लोग live हैं। देखिए live रहने का एक फ़ायदा रहता है आपका कि एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस, very good, very good, very good Renu. तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? गोवा। गोवा में यह कब आयोजित किया जाएगा? तो ये नवंबर के आसपास जो है बीस से अट्ठाईस नवंबर, बीस से अट्ठाईस नवंबर को 2021 को अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, international film festival of India, ये स्थापित कब की जाएगी? तो अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रश्न संख्या 127, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कैसिनी अंतरिक्ष यान इसरो का है, ठीक है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसके उत्तर जो है आप आसानी से दे सकते हैं। कैसिनी मिशन उन्नीस सौ सत्तानवे में लॉन्च किया गया, दूसरा स्टेटमेंट है। तीसरा है, शनि के चंद्रमा टाइटन में मीथेन गैस मौजूद है, यह जो है आपको बताना है इसमें से 127 का कौन सा उत्तर सही है। केवल एक दो, केवल एक, केवल दो, दोनों या दो तीन, इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सत्य है यानी कि सही है। बहुत आसानी से एलोबरेट कर सकते हैं आप और थोड़ा सा भी ध्यान देंगे, कैसिनी के बारे में थोड़ा भी जानते होंगे तो आप लोग कर लेंगे। 127 का ऑप्शन बताइए, आपका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? डी, यानी कि इसमें दो और तीन जो है सही है। कैसिनी मिशन की शुरुआत जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में की गई थी, शनि पर संबंधित, इसीलिए नाम इसका कैसिनी है, ठीक है। कैसिनी से हम शनि, सैटर्न जो है वो भाव लगा लेंगे। कैसिनी अंतरिक्ष यान इसरो का ना होकर के किसका है? बहुत कॉमन सा है ना, इसरो का नहीं है ये, नासा का है, ठीक है। तो बहुत आसान है इसको अलग करना। नासा का फुल फॉर्म बताइए, नासा के बारे में। अब ये तरल महासागर माना गया है कि एंडेलेट्स नामक एक अन्य चंद्रमा पर एक तरल महासागर मौजूद है और प्लूमस का प्रस्फुटन वहाँ पर होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है कैसिनी द्वारा शनि के चंद्रमा टाइटन के बारे में और अन्य चंद्रमा के बारे में जानकारी ली गई है। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। अगला प्रश्न कि यहाँ पर एक छोटा सा करेक्शन है, उसको कर लीजिएगा। तेलंगाना के रामागुंडम में 100 मेगावाट की क्षमता वाला भारत का सबसे ऊंचा, बड़ा नहीं, सबसे ऊंचा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा। ठीक है, दूसरा क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश में बेतवा नदी के राजघाट बांध पर स्थापित किया जा रहा है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। कमेंट बॉक्स में कमेंट बताते रहिए, सभी लोग कमेंट करते रहें। इसका सही उत्तर क्या होगा? केवल एक, ये ध्यान रखिएगा। ये सबसे ऊंचा यहाँ पर है और विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र जो है एमपी के कौन सी नदी पर है? नर्मदा नदी पर। और ओंकारेश्वर बांध है ये, ना कि बेतवा नदी के राजघाट बांध पर। ये दोनों गलत है। ठीक है, ये कहाँ पर है? नर्मदा, नर्मदा, नर्मदा नदी के ओंकारेश्वर डैम पर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन, ये वाला स्टेटमेंट आपका गलत है, ये सही है, ये बड़ा की जगह ऊंचा कर दीजिएगा। ठीक है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ये। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। <clears throat> हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और यू एन ई पी द्वारा जो है सभी के लिए बेहतर भविष्य, मानव वन्यजीव सह अस्तित्व की आवश्यकता शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की गई है। 1970 के बाद वैश्विक वन्यजीव आबादी में औसतन पैंसठ प्रतिशत की गिरावट आई है। उपरोक्त में से बताना है आपको कौन सा कथन सही है। तो अब अशफाक, रेणु सभी लोग क्वेश्चन नंबर डाल के तब आंसर बताइए, तो उससे जो है कन्फ्यूज़न नहीं होगा। Recently a report titled Better Future for All, Need for Human Wildlife Coexistence has been released by the WWF and UNEP. The global wildlife population has been declined by an average of 65% since 1970. ठीक है, ये आपको बताना है इसमें से कौन सा उत्तर आपका सही है। ठीक है, तो आपका उत्तर क्या है दोस्तों? ए, केवल एक सही है। ठीक है, तो हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और यू एन ई पी द्वारा सभी के लिए बेहतर भविष्य मानव वन्यजीव कोएग्जिस्टेंस की आवश्यकता शीर्षक पर मानव वन्यजीव संघर्ष रिपोर्ट लागू जारी की गई।
ठीक है, <clears throat> ये जो 1970 के बाद जो है पैंसठ प्रतिशत न होकर के ये अड़सठ प्रतिशत है, तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। अड़सठ प्रतिशत की गिरावट आ गई और एक बहुत बड़ी गिरावट है, तो इसको जो है आप देख सकते हैं केवल पहला वाला स्टेटमेंट आपका सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। <clears throat> अंटार्कटिका में स्थित भारतीय स्टेशन नहीं है। इसमें आपको बताना है कि अंटार्कटिका में स्थित भारतीय स्टेशन नहीं है। भारती, मैत्री, गायत्री, गंगोत्री। चलिए ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है। अभी जो इस पर हम लोग बात कर रहे हैं ना, तो man versus wild, man versus wild जो है, जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इसमें माना गया है कि 500 हाथी जो है 2014 से लेकर के 2019 के बीच, 2014 से 2019 के बीच जो है 500 हाथी मारे गए। अभी आपने देखा केरल में क्या हुआ था, किसी ने उसको बम खिला दिया था। तो इस तरीके की बहुत सारी घटनाएँ हैं। तो ये जो है इसमें जो है अगर मानव हाथी संघर्ष की बात करें तो इसमें जो है 2361 मनुष्य भी मारे गए, व्यक्ति भी मारे गए। तो इसके लिए मानव व्यंजन भारत जो है सबसे ज़्यादा क्या है प्रभावित होने वाला कोई देश है तो कौन सा है, भारत। ठीक है, चलिए 130 पर हम लोग बात कर रहे हैं। 130 का बी, वेरी गुड। कौन सा है कमेंट करते रहिए, बाकी तो सही उत्तर तो मैं बताऊंगा ही। तो अंटार्कटिका में स्थित भारतीय स्टेशन कौन सा नहीं है, तो ये स्टेशन कौन सा नहीं है, गायत्री नहीं है। ठीक है, हमारा भारती, मैत्री, गंगोत्री ये तीनों है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ये, या और बाकी तीनों जो है सही हैं। भारती में अभी एक अंटार्कटिका में एक मॉस की खोज हुई है, ठीक है, मॉस यानी कि मॉस लाइकन वाला, ठीक है, इसको काई हिंदी में बोलते हैं। एक प्रकार की काई है जिसकी खोज हुई है, जिसका नाम भारती के ही नाम पर रखा गया है। इसका नाम जो है ब्रायुम भार भारतिन्सिस, ठीक है, ब्रायुन भारटेंसिस रखा गया है। किसका नाम, एक मॉस का नाम रखा गया है। इसी वजह से चर्चा में गायत्री नाम का कोई भी हमारे पास ये अंतर्राष्ट्रीय जो है भारतीय स्टेशन अंटार्कटिका में नहीं है। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे, स्पर्श संबंधित है। ये भी आसान सा प्रश्न है।
स्पर्श जो है किससे संबंधित है? रेल मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, वित्त मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है 131 का कौन सा कथन जो है आपका सही है। 131 का कौन सा स्टेटमेंट जो है, कौन सा ऑप्शन जो है आपका सही है। वेरी गुड। 131 का क्या है? डी। अब डी कैसे सही है? तो स्पर्श का फुल फॉर्म आप लिखेंगे। स्पर्श जो है इसका फुल फॉर्म क्या है? System for pension administration. System for pension administration, pension administration जो है ये आपका उत्तर है। और साथ में इसका स्पर्श का फुल फॉर्म है। और ये क्या है? ये जो है रक्षा विभाग द्वारा, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस द्वारा जो है ये क्या किया गया है, क्रियान्वित किया गया है। यह ऑटोमेशन पे है, स्वचालन पे है, किसका कितना ऑटोमेशन पे है। नाम क्या है इसका? स्पर्श। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एटोलिको लगून पश्चिमी ग्रीस में उत्तरी पेट्रोस खाड़ी में स्थित है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग देखिएगा। और मैप में इन जगहों को जो नाम यहाँ पर बताए गए हैं इन जगहों को आप लोग जरूर देखिएगा। <clears throat> निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एटोलिको लगून पश्चिमी ग्रीस में उत्तरी पेट्रोस खाड़ी में स्थित है। हाल ही में गोताखोरों के एक समूह ने इस लगून में सैकड़ों डुगोंग देखे जाने की सूचना दी है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? आपको क्या बताना है, कौन सा असत्य है? ठीक है, तो ये भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। एटोलिको लैगून के बारे में आपको बताना है। तो चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए इसका उत्तर। तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? बी, यानी कि यहाँ पर सैकड़ों डुगोंग, डुगोंग न देख करके देखिए कि यहाँ पर Unacademy में जो Subscription होता है वह एक ही Subscription है। तो एक मिनट हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा Subscription को लेकर के। ये जो Subscription होता है Unacademy का वो किसी कोर्स विशेष का नहीं होता है, ये आपकी एंट्री फीस होती है। ठीक है, एंट्री फ़ी होती है। जैसे आपने किसी इंस्टीट्यूट में एंट्री ले ली तो जितने भी कोर्सेज चल रहे हैं वह उतने समय के लिए, मान लीजिए एक महीने के लिए लिया आपने तो एक महीने का आप एक्सेस कर सकते हैं सारे कोर्सेज, जितनी बार भी चाहें उतनी बार भी। आपने एक साल के लिए लिया है तो उसमें इतने सारे कोर्सेज होते हैं, pre mains interview, UPPSC, lower PCS, RO ARO, UPSI, PET, Lekhpal, BO, optional courses भी इवन शामिल है इसमें, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो Subscription का प्राइस बढ़ने वाला है, तो आप लोग जल्द ही Subscription ले लें। Subscription देखिए <clears throat> हमारे पास कई हैं। चौबीस महीने का Subscription है, वो जो है आपका चौरासी सौ का होता है। जैसे ही आप ABHIYANLIVE कोड यूज़ करेंगे, A B H I Y A N L I V E, तो ये आपकी पड़ती है कॉस्ट दो साल की, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, दो साल की पचहत्तर सौ साठ रुपये, ठीक है। दो साल की, जिसमें प्री मेंस इंटरव्यू सब कुछ कवर होगा आपको, अलग कोई टेस्ट मेंस का प्री का सबका ऑप्शनल भी इसी में शामिल है। एक साल की फ़ीस जो है डिस्काउंट के बाद आपकी तिरसठ सौ की पड़ती है। छः महीने की फ़ीस जो है सिक्स मंथ की, वह जो है सिक्स मंथ्स की जो फ़ीस है वो पाँच हज़ार चालीस की पड़ती है। थ्री मंथ्स की फ़ीस जितना भी आप कम लेते जाएंगे उतना थोड़ा कॉस्टली पड़ता है, ठीक है। थ्री मंथ्स की फ़ीस जो है वो इकतीस सौ पचास की पड़ती है। और वन मंथ की फ़ीस जो है, तो जिनको भी ऐसे लेना है ना, वह बारह सौ साठ रुपये। तो एक महीने का आप Subscription ले लीजिए, आपकी क्लासेज जो है अगले महीने पूरा एक एक कर लेके कंप्लीट हो जाएंगी, यानी कि एसे की क्लास जो है हमारी कंप्लीट हो जाएगी। संडे संडे चार संडे चार एसे बचे हुए, चार क्लासेज अब कर लेंगे, बाकी जो है आठ क्लासेज रिकॉर्डेड देख लीजिए जो हो चुकी हैं, ये रिकॉर्डेड देख सकते हैं, ठीक है। बाकी जो है हम आपको उसके साथ ही पीडीएफ देंगे। पीडीएफ जो है कितने मिलेंगे आपको, पचहत्तर प्लस एसे के नोट्स मिलेंगे आपको हैंड रिटन, और पंद्रह जो है नए एसे हम लोग यहाँ पर करेंगे, पंद्रह न्यू एसे, यानी कि टोटल जो है आपके नाइन्टी प्लस एसे कवर हो जाएंगे, ठीक है। इससे बाहर आपको कभी भी निबंध मिलता नहीं है। तो ये प्रोसेस है आपका Subscription का। अभी इससे जो है कल जो है जो लोग भी एसे की क्लास करना चाहते हैं, कल हमारा मूल्यांकन सत्र है जो कि फ्री होता है, ठीक है। कल ऐप पर आप आ जाइए सुबह एट थर्टी पे, ठीक है।
नहीं नहीं, इसके बाद कोई पढ़ना नहीं है, इसी से सारा कंप्लीट हो जाएगा। Eight thirty to nine thirty आ जाइए, जो हमारे स्टूडेंट हैं, जो लोग लिख रहे हैं उनकी कॉपी चेक होगी, और ग्यारह बजे से, हाँ, दस बजे से ग्यारह बजे तक, ये दो घंटे का हमारा क्या है, आंसर चेकिंग सेशन है, जो सभी के लिए फ्री रहता है। ठीक है, इसमें कोई चार्ज नहीं देना है किसी को भी। जैसे ही आप ऐप डाउनलोड करेंगे, उस पर ABHIYANLIVE कोड यूज़ करेंगे तो आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ए एम, ए एम, ये थ्री ए एम है, सुबह में, सुबह में बोल रहा हूँ, ये ए एम है, सुबह में आपको ये क्लास कल ही है। ठीक है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए हम लोग कुछ प्रश्न और बचे हैं उनको कंप्लीट कर लेते हैं। तो आप जो है एंट्री फीस है, समझ गए होंगे प्रोसेस। इसमें आपको दोबारा कोई फीस नहीं जमा करनी होती है और एक बार Subscription ले लेंगे तो सभी टीचर्स के क्लासेज आप एक्सेस कर सकते हैं, किसी भी टाइम आप देख सकते हैं, रिकॉर्डेड देख सकते हैं, live देख सकते हैं, कितनी बार भी देख सकते हैं, नोट्स कितनी बार भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सारी सुविधाएँ रहती हैं। जब तक Subscription रहता है तब तक आप कोर्स जो है एक्सेस कर सकते हैं। चलिए हम लोग वन थर्टी थर्ड पे आते हैं। लाइट ऑफ एशिया नाम सुना ही होगा सभी ने बचपन में, ठीक है। तो लाइट ऑफ एशिया संबंधित है, किससे संबंधित है? महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध, पार्श्वनाथ, ये पार्श्व है, पार्श्वनाथ और ऋषभ देव। आपको बताना है इसमें से कौन सा है। वन थर्टी थ्री का, वेरी गुड, बहुत आसान सा प्रश्न है। और ये प्रश्न पूछने के पीछे जो है लॉजिक भी मैं बताऊंगा अभी कि क्यों लाइट ऑफ एशिया आपसे पूछा जाएगा। वेरी गुड, तो आपका सही उत्तर क्या है? सभी को पता है, Gautam Buddha. Light of Asia नाम की एक बुक लिखी है, किसने लिखी है? हमारे एक्स जो है इन्वायरमेंटल मिनिस्टर जो है पर्यावरण मंत्री जयराम रमेश जी ने, ठीक है। तो जयराम रमेश जी का की बुक है जो हमारे पूर्व जो है पर्यावरण मंत्री रह चुके हैं, उनका यूपीए गवर्नमेंट में, ठीक है। तो इनकी एक पुस्तक है जो बुद्ध पर एक महाकाव्य माना जा रहा है, ठीक है। ये कांग्रेसी नेता हैं, लेखक हैं, काफ़ी इनके आर्टिकल्स भी आते हैं, काफ़ी इंटेलेक्चुअल माने जाते हैं, अच्छे व्यक्ति हैं, तो इनके बारे में आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ये पुस्तक आपसे पूछी जा सकती है। चलिए वन थर्टी फोर, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। बहुत आसान सा प्रश्न है। अब ये प्रश्न पूछने का कारण क्या है? तो दस जुलाई, ग्यारह जुलाई, दस जून या ग्यारह जून। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में बता दें, बहुत आसान सा प्रश्न है। हाँ, तो ये ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। अब ये ग्यारह जुलाई को क्यों मनाया जाता है, पहली चीज़ तो ये है। और इसी दिन हमारे जो है अभी जो है हमारी पॉपुलेशन पॉलिसी आई है ना, पॉपुलेशन पॉलिसी यूपी की पॉपुलेशन पॉलिसी आई है, कौन सी, 2021 से 2030, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर नंबर अलाउ नहीं है, एक बार हमारा जो है ना मैराथन वीडियो देख लीजिए, ठीक है रविंद्र जी, अब मैराथन वीडियो है, उसमें आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। आप टाइप करिएगा मैराथन वीडियो UPPSC Mains 2018, ठीक है, तो उसमें उस वीडियो में आपको मिल जाएगा लिंक, तो आप वहाँ से नंबर लेकर के आप बात कर सकते हैं। यहाँ पर नंबर देना अलाउ नहीं है। तो ये पॉलिसी आई थी। अब इस ये पॉलिसी, ये डे कौन है, क्योंकि 11 जुलाई, ध्यान रखिए 1987 को पूरे विश्व की जनसंख्या है जो फाइव ट्रिलियन, पाँच अरब हो गई, ठीक है। इसी दिन से इस दिवस को मनाया जाता है, ठीक है। इस दिन से फाइव बिलियन डे इसको बोलते हैं, क्या, फाइव बिलियन डे, इसी दिन से ये मनाया जाता है। साथ ही दोस्तों अब पाँच अरब लोगों तक जो है इस तारीख को मतलब हम लोग पहुंच गए। अब जो है विश्व जनसंख्या दिवस 2021 यानी कि पॉपुलेशन डे की थीम आप लोग याद करिएगा। पॉपुलेशन डे की थीम बताइए 2021, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार आना है यूपी में 100% यहाँ की थीम पूछी जाएगी। तो क्या है ये लिख लीजिए, effect of COVID nineteen pandemic, pandemic on fertility. हाँ वेरी गुड, फर्टिलिटी इम्पैक्ट है ना, इफेक्ट नहीं इम्पैक्ट है, वेरी गुड इम्पैक्ट, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इम्पैक्ट, इफेक्ट नहीं है, इम्पैक्ट ऑफ, ठीक है, ऑन फर्टिलिटी।
ये आपका थीम है 11 जुलाई को। और इसी दिन हमारा पॉपुलेशन पॉलिसी आई है, कहाँ की? उत्तर प्रदेश की, यूपी की। इसके टारगेट्स हैं। तो ये एसए के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एसए के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर भी मैंने एसए कराया है, ठीक है। पूरी पॉलिसी जो है एसए पर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। चलिए हम लोग कुछ और प्रश्न बचे हैं, उन प्रश्नों को देख लेते हैं। हमारे अगर चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट भी करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। और इस पर जो है पर डे मैं 5 बजे 6 बजे live मिलूँगा आपको। साथ में दोस्तों यहाँ पर आपसे निवेदन है कि आप लोग कोशिश करें कि मेरी फ्री क्लासेस जो है, जो Unacademy पे Special Classes के नाम से जानी जाती हैं, फ्री क्लासेस जो है ज़रूर एक्सेस करें। फ्री क्लासेस वो Unacademy लर्निंग ऐप पे ही आपको मिलती हैं, थ्री पी एम और फोर पी एम पे पर डे मैं आपको यहाँ पर live मिलूँगा। फ्री क्लासेस जिससे कि आपको पूरी तरीके से मेरी स्ट्रेटजी, मेरी चीज़ें जो है आपको पता चल जाएंगी। चलिए एक और प्रश्न देखते हैं, 5-7 प्रश्न और बचे हैं तो मुश्किल से 15 मिनट लगेंगे। Consider the following statement. National fish farmer day is celebrated every year on tenth of July. राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस जो है वह प्रतिवर्ष 10 जुलाई को मनाया जाता है। It is celebrated in collaboration with the department of fisheries, ministry of fisheries, animal husbandry and dairying and national fishery development board. यानी कि मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी मंत्रालय, मत्स्य विभाग और राष्ट्रीय मत्स्य पालन विकास बोर्ड के सहयोग द्वारा मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य क्या है? मत्स्य संसाधनों के प्रबंधन के तरीके को बदलने पर ध्यान आकर्षित करना। ये लंबा चौड़ा है, आपको बताना है, इस पर उत्तर बता दीजिए। इस तरीके के प्रश्न जो है UPSC ज़्यादातर पूछ रहा है। कुछ कुछ प्रश्न अब जो है UPPSC में भी आ रहे हैं जो आपको डराने के लिए होते हैं। ऐसे प्रश्न जो है आप आसानी से कर सकते हैं। इसका उत्तर क्या है दोस्तों? इसका उत्तर है डी। ठीक है, इसका उत्तर है डी। आपको तो आपको ये इन्फॉर्मेटरी होते हैं जो आपको टेस्ट सीरीज़ में इसलिए पूछे जाते हैं कि आपको सारी डिटेलिंग जो है प्रश्न में ही मिल जाए। 10 जुलाई को मनाया जाता है, यानी कि पॉपुलेशन डे से एक दिन पहले मत्स्य डे मनाया जाता है, मत्स्य किसान दिवस। ठीक है, क्या? Fish farmer day, national fish farmer day. आप ये टाइप करिए ना, मैराथन UPPSC या हमारे कोई पुराने एस्से देख लीजिए ना, essay by Dhananjay sir type करिए, एस्से बाय Dhananjay सर, पुराना हो, छः महीने एक साल का पुराना हो, उसमें डिटेल मिल जाएगी आपको। थोड़ा सा बढ़ा के देख लीजिएगा, पीडीएफ में भी डिटेल रहेगी। ठीक है, एस्से बाय Dhananjay सर कर देंगे ना, Dhananjay सर आ जाएगा। तो ये जो है आपका उत्तर हो जाएगा, यानी कि इन ये तीनों जो है कथन आपके सही हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। Hunger virus multiplex report is released by, hunger virus multiplies, multiplex नहीं मल्टीप्लाइज, ये मल्टीप्लेक्स लिखा है, मल्टीप्लाइज, ठीक है। Report is released by Oxfam, reports, reporters without borders, W F P और एफ ए ओ। ठीक है, ये आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन जो है सही है। हंगर वायरस मल्टीप्लाइज रिपोर्ट जो है किसके द्वारा जारी की जाती है? 136 का करिए करिए सभी लोग। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलीज आई है, आपने देखा है काफ़ी चर्चा में भी थी। कोरोना क्राइसिस में जो लोगों की मौतें हो रही थी उस पर जो है ऑक्सफैम ने एक रिपोर्ट जारी की है। ठीक है, ऑक्सफैम ने द हंगर वायरस मल्टीप्लाइज, ठीक है, the virus, the hunger virus, ये है the hunger virus, hunger virus multiplies. अब इसमें क्या कहा गया है, दो स्टेटमेंट है इसके, वो याद करने हैं आपको। माना यह जाता है कि अभी कोरोना क्राइसिस में बहुत सारी मौतें हुई, यानी कि प्रति मिनट सेवन पीपल प्रति मिनट जो है मृत्यु हो रही थी। ठीक है, ऑक्सफैम की रिपोर्ट है ये 2021 की। ठीक है, प्रति मिनट, ठीक है, मृत्यु हो रही थी। लेकिन उससे पहले उन्होंने क्या बोला, ऑक्सफैम ने ये कहा कि दुनिया भर में 11 पीपल पर मिनट हंगर से मरते हैं। समझ में आ रहा है, भूखमरी से पीपल पर मिनट किससे मरते हैं? ये तो कोरोना से मरे, तो ये मरना कोई बड़ी बात नहीं है। इससे पहले जो है आप जो है देखेंगे तो हंगर से मरते हैं, भूखमरी से। तो इसको एसे में भी आपके लिखने पे काम आएगा। आज मैंने जो एसे कराया है वो एसे क्या है, फूड सिक्योरिटी। ठीक है, तो सभी लोग इसको देख लें जो लोग भी प्लस पर हैं। Food security and a global challenge, बहुत ही ज़्यादा प्रासंगिक मुद्दा है और इस पर निबंध जो है पक्का आना है, ठीक है। फूड सिक्योरिटी और ग्लोबल चैलेंज जो है इस पर हमने प्लस पर ऐसे कराया है। ऑक्सफैम नहीं, ऑक्सफैम जो है ये गरीबी विरोधी संगठन है, ठीक है, ये एक प्रकार का एनजीओ है। कोविड नाइन्टीन में इसने ऑक्सफैम इंडिया की नहीं, ठीक है, ये दुनिया भर में जितने भी लोग हैं, इसको गूगल करिएगा, ऑक्सफैम संगठन मेरे ख्याल से ये यूएसए या यूरोप का है, ठीक है। इसको आप लोग ऑक्सफैम के बारे में देख लीजिएगा। इसके रिपोर्ट को भी आप यूज़ करेंगे डेटा के रूप में एसे में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। Who has been selected as the first Indian juror for the upcoming Tokyo Olympic? जो टोक्यो ओलंपिक हो रहा है ना, उसमें भारत का पहला ज्यूरर, ज्यूरर मतलब जो जज होता है ना, जो पार्टिसिपेट करेंगे आप गेम्स में तो आपके लिए जो निर्णय देता है उसको ज्यूरर बोलते हैं। उसको वो कौन सा है निम्न में से? मदन सिंह, पवन सिंह, राम सिंह, गोपी सिंह। कमेंट बॉक्स में आप लोग उत्तर बताइए, फिर मैं बताता हूँ। कमेंट बॉक्स में आप लोग उत्तर बताइए। वेरी गुड हर्ष जी, थोड़ा जल्दी जल्दी करिए आप लोग। तो आपका उत्तर क्या है? बी, पवन सिंह। पवन सिंह जो है इसके ज्यूरर हैं जो टोक्यो में, तो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के संयुक्त महासचिव हैं। ये कौन है? भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के के संयुक्त महासचिव यानी ज्वाइंट सेक्रेटरी, ठीक है, संयुक्त महासचिव। और ये कहाँ से संबंधित हैं? ये ओलंपिक, ओलंपिक खेलों में पहली बार कोई भारतीय जा रहा है, तो ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और ये जो है महाराष्ट्र के पुणे से हैं, ठीक है। ग्लोरी शूटिंग एकेडमी इनकी है, इनकी जो एकेडमी का नाम क्या है? Glory shooting academy, academy shooting academy इनकी नाम है। ये महाराष्ट्र के पुणे से हैं, पुणे महाराष्ट्र से, ठीक है। इनका नाम आपको ज़रूर याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। Consider the following statement. Eric Garcetti, America के एरिक गारसेटी को भारत में राजदूत नियुक्त किया गया है, क्या एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया है। एरिक गारसेटी रिपब्लिकन पार्टी के से संबंधित हैं। आपको बताना इसमें से कौन सा कथन आपके लिए सही लग रहा है, ठीक है। प्रश्न संख्या कौन सा है हमारा? एक सौ अड़तीस। चलिए उत्तर दीजिए सभी लोग। एरिक गारसेटी मुश्किल से दो तीन प्रश्न और बचे हैं तो हम लोग ये सेशन समाप्त करेंगे। आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों? ए, यानी कि उत्तर क्या हो जाएगा? केवल एक, यानी कि अमेरिका के एरिक गारसेटी को भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। लेकिन ये कौन सी पार्टी से हैं? डेमोक्रेटिक पार्टी, डेमोक्रेटिक पार्टी, ना कि रिपब्लिकन नहीं है, डेमोक्रेट्स। ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा केवल एक। दूसरा वाला स्टेटमेंट आपका गलत है। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। Consider the following statement. Indian Railway has decided to operate Chardham Yatra in October. भारतीय रेलवे में अक्टूबर में चार धाम यात्रा संचालित करने का निर्णय लिया है। दूसरा है स्पेशल ट्रेन बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम और द्वारकाधीश सहित कई शीर्ष पर्यटन, पर्यटन स्थलों की सैर कराएगी। आपको उत्तर बताना है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताइए। चलिए आपका उत्तर मैं बता रहा हूँ, आपका सही उत्तर क्या है? बी। ये जो भारतीय रेलवे ने अक्टूबर में ना करके इसको कब किया है? सितंबर में। ठीक है, ये कब है? सितंबर 2021 में। अब ये यात्रा क्यों कराई जाई है? तो एक यात्रा अभी शुरू हुई थी, श्री रामायण यात्रा। ठीक है, श्री रामायण यात्रा, ठीक है, जिसमें रामायण से संबंधित जो स्थल हैं उनकी यात्रा कराई जा रही थी। वो जो है इसकी लोकप्रियता को देखते हुए, जिसमें इसमें जो है क्या था, देखो अपना देश, देखो अपना देश करके एक योजना चलाई गई थी आईआरसीटी देश द्वारा। देखो अपना देश किसके द्वारा? आईआरसीटीसी, आईआरसीटीसी द्वारा जो है ये योजना चलाई गई थी। इसी की तर्ज पर जो है चार धाम यात्रा का एक कॉन्सेप्ट बनाया गया है, जो बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम और द्वारकाधीश सहित कई पर्यटन स्थलों में ये जाएगी। आपका उत्तर हो जाएगा दो, तो सही है, ये अक्टूबर की जगह सितंबर कर देंगे तो ये भी सही हो जाएगा। चलिए इसी से संबंधित एक और प्रश्न है। आईआरसीटी के अब देखो अपना देश हम्म, के तहत चार धाम यात्रा में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है, ये भी अभी आपने बताया है, तो आप इसको जो है तुरंत जो है कमेंट कर दीजिए कि इसमें से कौन सा शामिल नहीं है, आपसे पूछ रहा है। ठीक है, <clears throat> तो इसमें जो है कई स्थल शामिल हैं, लेकिन कौन सा स्थल शामिल नहीं है? केदारनाथ नहीं शामिल है। केदारनाथ को छोड़ करके बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम सभी शामिल हैं। और ये अट्ठारह सोलह दिनों की यात्रा होगी, सोलह दिनों की यात्रा जो अट्ठारह सितंबर को दिल्ली सब सफदरजंग से शुरू होगी। अट्ठारह सितंबर को कहाँ से शुरू होगी? दिल्ली से। दिल्ली के सफदरजंग स्टेशन जो है, सफदरजंग स्टेशन से इसकी शुरुआत होगी जो, और बद्रीनाथ की यात्रा कराएगी पहले। सफदरजंग से कहाँ जाएगी ये? बद्रीनाथ, यानी कि उत्तराखंड। बद्रीनाथ की यात्रा कराएगी जिसमें माना गांव जो है, माना चीन का गांव है एक, माना गांव से होता हुआ नरसिंह नरसिंह मंदिर, जोशी मठ, ठीक है, कहाँ? जोशी मठ, जोशी मठ जाएगी। फिर ऋषिकेश, ऋषिकेश, ऋषिकेश जाएगी। उसके बाद जगन्नाथपुरी सहित जो है गोल्डन बीच, आपका कोणार्क मंदिर, गोल्डन बीच, जगन्नाथ मंदिर, तो ये सारे जो है जगन्नाथ टेम्पल। उसके बाद रामेश्वरम, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग होता हुआ द्वारकाधीश, ठीक है, रामेश्वरम होता हुआ ये द्वारकाधीश तक जाएगा। तो ये टोटल जो है आपका उत्तर हो जाएगा डी। ये रही पूरी जानकारी दोस्तों। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आपको Subscription लेना हो कभी भी तो आप ABHIYANLIVE कोड ज़रूर यूज़ करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में दोस्तों। अभी इसके बाद मैं एसे का एक क्लास लूँगा जिसको आठ साढ़े आठ बजे के आसपास, तो उसमें आप लोग सभी लोग आइएगा फूड सिक्योरिटी पर। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।